पूरा मामला हमीरपुर जिले के राट कोतवाली का है जहां के परेशान किसान का रोख कि इंद्र देव की वजह से परेशान है गरीब और किसान मामला हमीरपुर के राट थाना इलाके के बसीला गाउं का है गौर तलब है कि हमीरपुर जिले में मूसलाधार बारिश की वजह से खरीश की फसलों को भारी नुकसान हुआ है वहीं सेक्डो मकान भी जमी दोज हो गए है इसी से परेशान होकर एक किसान नेता ब्रच किशोर लोदी इंद्रदेव पर अधिक वर्षा करने का रूप लगाते हुए मुकदमा लिखाने पहुंच गया ब्रच किशोर लोदी ने बताया कि वह भारती किसान निरुन का बिलॉक अद्यक्ष है और पुलिस को तहरीर देने आया है कि इंद्रदेव ने जानबूश का लोगो शिकायती पत्र चर्चा का विशे बना हुआ है वहीं किसान नेता ने यह भी कहा कि ज्यादा बारिश के चलते गरीबों के कच्चे मकान ढह गए हैं जिसकी वज़े से सैक्लों लोग बेघर हो गए हैं किसान नेता ब्रच किशोर लोदी नारुक लगाया कि इंद्रदेव की लेकिन इंद्रदेव के खिलाफ यह शिकायती पत्र इलाकी में चर्चा का विशे बन गया है शिकायती पत्र में क्या लिखा है कि किसान नेता ब्रच करने की वज़े से खराब हो चुकी है अब किसान भुकमरी की कागार पर पहुँच गया है ऐसे में इंद्र भगवान के खिलाफ रिपोर्ट दर कर किसानों को न्याय दिलाने की किरपा करें मंत्री का पद मिला हुआ है बर्चा कर तो इनके खलाप है कि पूरी थासले चौपट बरबाद है कि जाइबो के मकाम के रहे कोई विणायने मेरा है अगर इसी इंसान ने किया होता तो उसके खलाप सेकाय कर सी यह तो प्यवाल भगवान दियोता ने हिग पैंडर ने ही पि क्या चाहेते हुआ? मैं यह जहता हूं कि इसमें साथ रफाइगा जाजी हो कि इसके खलाब में हाई-पोर्ट तब भी जाऊंगा हाई-पोर्ट से नहीं आपकर नहीं मिला तो इसो प्रिंपोर जाऊंगा